अंकों की तेजी अब निफ्टी में आ चुकी है। करीब करीब चौबीस चार सौ सैंतीस चार सौ अड़तीस के जोन्स में निफ्टी कामकाज कर रहा है। सेंसेक्स भी अस्सी हजार के ऊपर फर्मली ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ रहा है। गौरांग सर मौजूद हैं, उनसे हम बातचीत कर ही रहे हैं, लेकिन ओला इलेक्ट्रिक ने बाजार में अपनी पहली Electric Bike लॉन्च कर दी है। साथ ही कंपनी के नतीजे भी आए हैं। एचएसबीसी ने ओला इलेक्ट्रिक पर एक रिपोर्ट जी, जारी की है, इस पर बातचीत कर लेते हैं। कंचन हमारे साथ मौजूद भी हैं। तो कंचन, स्टार परफॉर्मर आज का ओला इलेक्ट्रिक, क्या डिटेल?
जी, स्टार परफॉर्मर है, 140 का लक्ष्य दिया है, बाय की रेटिंग दी है। हालाँकि ईवी पेनिट्रेशन को लेके इंडिया में उन्होंने उनका जो व्यू पॉइंट है वो थोड़ा सा कंजर्वेटिव है, साथ में बाकी की अनसर्टेनिटी भी चल रही है, बट इन सब चीज़ों के बावजूद उनका मानना है कि इस कंपनी के अंदर निवेश करना सही है। उसके पीछे के जो मेजर फैक्टर है वो है रेगुलेटरी सपोर्ट लगातार आता हुआ, साथ में जो कंपनी की कैपेबिलिटी है अपने कॉस्ट को रिड्यूस करने की, साथ ही साथ बैटरी वेंचर में जो रिस्क रिवॉर्ड का रेशियो है हो सकता है कि आने वाले टाइम पे हमें वो पॉजिटिव साइड में आता हुआ दिखाई दे। But at the same time India के अंदर इलेक्ट्रिक व्हीकल में जो टू व्हीलर का सेक्टर है वहाँ पे जो पेस है वो थोड़ी सी स्लो है। साथ ही साथ बैटरी के सेक्टर में जो प्रॉब्लम चल रही है वो कहीं ना कहीं एक प्रॉब्लम का, प्रॉब्लम बनी हुई है जिसको लेके वो थोड़ा सा कंसर्न जता रहे हैं।
तो ओला इलेक्ट्रिक करीब करीब एक सौ बत्तीस रुपए के आसपास कामकाज कर रहा है और एक सौ चालीस रुपए के टारगेट है, आठ रुपए का और अपसाइड देख रहे हैं। आज जबरदस्त तेजी स्टॉक में देखने को मिल रही है। बहुत बहुत शुक्रिया कंचन ये तमाम डिटेल के लिए। गौरांग सर, ये सेक्टर एकदम से बजिंग हुआ है। ओला इलेक्ट्रिक लिस्टिंग अस्सी रुपए पर, ग्रे मार्केट प्रीमियम तीन परसेंट का डिक्लाइन था उस समय, लेकिन सडनली स्टॉक को ऐसा हीट मिला कि आज नए ऑल टाइम हाई पे खड़ा है स्टॉक, एक सौ तीस रुपये, साठ हज़ार करोड़ रुपए के आसपास की मार्केट कैप कंपनी को मिल रही है, डिस्पाइट पिछले चार पाँच साल से लगातार लॉस मेकिंग है। और सामने की तरफ अगर आप देखेंगे तो हीरो मोटोकॉर्प खड़ा है, जो दुनिया की सबसे बड़ी टू व्हीलर मैन्युफैक्चरर है, एक लाख करोड़ की मार्केट कैप उसको मिल रहा है, जबकि वो इतने सालों से अपनी हिस्ट्री भी दे रहा है, कैश फ्लो जनरेशन भी स्ट्रांग है, डेट फ्री कंपनी है और लगातार करीब करीब पाँच हज़ार करोड़ रुपए के आसपास से कैश फ्लो जनरेट करता है साल में। सो, कुछ ऐसा है जो मैं गलत पढ़ रहा हूँ या कुछ ऐसा है जो बाजार से ही पढ़ रहा है?
और कुछ ऐसा भी होता है कि बाजार की बुद्धिमत्ता को कभी प्रश्न नहीं करना चाहिए सुमित।
हाँ, ऑब्वियसली, ऑब्वियसली।
<laughs> तो ये एक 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 ट्रेंड है, एक एक तरीके से। आ, पहले तो अनिवार्य होगा डिस्क्लोजर देना। छिहत्तर का ऊपर का जो प्राइस बैंड था सुमित आईपीओ के समय पर ओला इलेक्ट्रिक का, आ, तो आ, हमारी चैनल CNBC Awaaz और सहयोगी चैनल पर हमने आईपीओ नोट द्वारा लंबी अवधि के लिए आईपीओ में निवेश की राय दी थी। हालाँकि हमें भी अनुमान नहीं था कि इस प्रकार का मेरे ख्याल से रुझान आएगा लिस्टिंग के पश्चात, और खास करके लिस्टिंग वाले दिन जैसे आप भी जिक्र कर रहे थे, और बाद में ये परिस्थिति। आ, कल जो लॉन्च की है बाइक, आ, मेरे ख्याल से एक आ, you know future generous जन फ्यूचरिस्टिक बाइक है और एक नई टेक्नोलॉजी के ऊपर लेकर के आ रहे हैं ये। जिस प्रकार से इनकी जो सेल को लेकर के टू व्हीलर सेल की जो फैसिलिटी है, गीगा फैक्ट्री की जो बात करें, उसको लेकर के भी मेरे ख्याल से रुझान बेहतर हो सकता है। लेकिन सुमित, प्रश्न चिन्ह खास करके हम जैसे विशेषज्ञों के लिए जो बुनियादी तर्क के आधार पर आकलन करते हैं, चिंताजनक बात है जो 1500 करोड़ के आसपास का जो घाटा है बैलेंस शीट पर वो, और ये जो घाटा है मेरे ख्याल से सुमित कितना भी अच्छा काम कर ले, मेरे ख्याल से समय लगेगा इस घाटा को परिवर्तन करने के लिए और फिर मुनाफा में आने के लिए। अगर आपने आईपीओ में पैसे लगाए हैं और अगर आपका नजरिया लंबी अवधि का है तो आप निवेशित रहे। लेकिन ये भी कहना चाहूँगा, ये तीसरी मेरे ख्याल से 20% की ऊपर सर्किट है। पहले दो सर्किट देख ली थी हमने, आज 20% के ऊपर कामकाज कर रहा है। मूल्यांकन को लेकर के शायद थोड़ा बहुत महँगा हो गया।
हम्म, तो गौरांग सर, लेकिन ये पूरा सेक्टर ही ना एकदम से फेस्टिव से पहले तैयारी कर रहा है। आप देखो टाटा मोटर्स ने एक लॉन्च करी ईवी की कार, महिंद्रा ने कल लॉन्च करी अपनी रॉक्स, और बहुत स्ट्रॉन्ग उसका ट्रैक्शन भी है, ढाई परसेंट ऊपर महिंद्रा आज कामकाज कर रहा है और बहुत समय से अवेटेड भी थी ये फाइव डोर थार जो है। प्लस ओला की तरफ से लॉन्च हुआ, कल एक बीएसए ने भी अपनी एक बाइक लॉन्च करी है, तो सबकी तरफ से ये एक बढ़िया तैयारी दिख रही है फेस्टिव सीजन को लेकर। वैसे ही मानसून के नंबर अच्छे होकर गए हैं, तो डिस्पोजेबल इनकम अदरवाइज भी रूरल स्पेस से काफ़ी अच्छी आनी है। सो, ये सिचुएशन को देखते हुए कितना आउटलुक आप स्ट्रॉन्ग मान रहे हो पूरे ये ऑटो स्पेस का या इवन टायर या एंसिलरी स्पेस का?
देखिए, अगर आप ऑटो पे सकारात्मक रुझान लेकर चल रहे हैं सुमित भाई, तो आपको उतना ही सकारात्मक नजरिया battery manufacturing companies, tyre manufacturing companies और ओईएम सेगमेंट यानी कि ओरिजिनल इक्विपमेंट, क्योंकि ये एक समीकरण है। आप किसी एक क्षेत्र पर खाली ध्यान नहीं दे सकते, क्योंकि वो पुर्जे जाते हैं वाहन में जिसको आप सुरक्षित वाहन बनाते हैं। भारत सरकार के तरफ से ये भी घोषणा हमने सुनी है कि वो आने वाले भविष्य में हमारे भारतवर्ष, देवभूमि भारत को सबसे बड़ा वाहन उत्पादन करने वाला देश बनाना चाहती है। और Hyundai के आईपीओ को लेकर के भी काफी कुछ खबरें हमने सुनी है। और अगर इस प्रकार से नए लॉन्चेस कर रही हैं वाहन उत्पादन करने वाली कंपनियाँ, तो इनका अनुभव और अनुमान यह कहता है कि आने वाले भविष्य में मांग ऊपर ही जाने वाली है। और वास्तविकता यह भी है सुमित भाई कि कुछ मॉडल्स में आपको वेटिंग पीरियड है, भले आप कितना भी प्रीमियम देना चाहो लेकिन वो मॉडल अवेलेबिलिटी नहीं है। तो इतनी अगर डिमांड सक्षम है और अगर खास करके ग्रामीण, मध्यम ग्रामीण भागों से मांग बढ़ रही है, तो जाहिर है आपको आर एन डी के तहत जो एग्जिस्टिंग आपके वाहन के अवतार है उसको अपग्रेड करना पड़ेगा और उसके साथ साथ नए लॉन्चेस भी करने पड़ेंगे और मांग सक्षम रहने का अनुमान है।
इतने अच्छे अच्छे शॉर्ट चल रहे हैं गौरांग सर, मन नहीं कर रहा आपका कुछ भी लेने का? मतलब फाइव डोर डोर वाली थार ले लो या एक बढ़िया सी बाइक ले लो, सूट तो करती ही दोनों ही आपके ऊपर, क्या करना चाहिए?
नहीं, मैं बाइक बाइक के तरफ मेरा पलड़ा थोड़ा बहुत ज्यादा झुका हुआ है, लेकिन आ, आ, हाल फिलहाल जो इस तरह के बंबई शहर में रास्ते और जिस प्रकार से लोग दो वाहन दोपहिया वाहन चलाते रास्ते पर, तो हमें लग रहा है कि हमारी जोखिम है काफी, क्योंकि अनुशासन से नहीं चलाते हैं टू व्हीलर्स वाले। आपने भी देखा होगा, मेरा भी अनुभव यही रहा है। तो फिलहाल मैं सुरक्षित हूँ मेरी गाड़ी में। हाँ, आगे जा करके अगर ज्यादा फिर मन ललचा गया तो फिर एक थ्री फिफ्टी से ऊपर क्षमता वाली मोटरसाइकिल बिल्कुल खरीदने का मन चल रहा है, और वो शायद कुछ समय लगेगा। लेकिन
हार्ले या रॉयल इनफील्ड, कहाँ जा रहे हो, किस साइड पर?
इसका तो अभी तैयारी नहीं रखी, लेकिन अगर आपको वाकई में टू व्हीलर ड्राइव का लुत्फ उठाना है तो बॉम्बे गोवा से तो बढ़िया कोई हो नहीं सकता।
हाँ। चलिए बढ़िया, राइट बताना कब निकल रहे हो, बनाते हैं साथ में ही उसका भी कुछ हिसाब किताब। <laughs> चलो गौरांग सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ मौजूद रहने के लिए और बाजार पर बातचीत करने के लिए, सभी शेयरों पर अपनी रणनीति।